नमस्कार मित्रों। मित्रों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने channel Mathe Star में। आप देख रहे हैं number system, और number system में आज हम पढ़ेंगे unit digit. Unit digit. अब unit digit में सबसे अच्छा कॉन्सेप्ट मुझे unit digit का ही लगता है। और कभी-कभी ये मान के चलो एक नंबर या दो नंबर जो जितने भी क्वेश्चन आए तो ये बिल्कुल लगभग फ्री के नंबर होते हैं। unit digit का मतलब होता है इकाई का अंक, इकाई का अंक। अब किसी भी संख्या का इकाई का अंक हमें ज्ञात करना हो, जैसे ये लिखा है 437 और इसमें unit digit की बात की जाए तो unit digit होगा हमारा सेवन। ये तो आप सभी जानते हैं, ये टेंस प्लेस होता है और ये हंड्रेड प्लेस होता है। इकाई, दहाई, सैकड़ा, तो हमारा इकाई का अंक क्या होता है? अंतिम अंक होता है दाईं ओर। अब जैसे हम बात करें बाईस प्लस चौबीस, एक ये संख्या और ये एक ये संख्या, इन दोनों का जो योगफल होगा, योगफल में इकाई का अंक क्या होगा? तो अब जब इसको जोड़ेंगे तो हमारा आंसर आएगा छियालीस। आप समझ पा रहे हैं? इन दोनों को जोड़ने के बाद हमें इकाई का अंक मिला छः। और हम ऐसे भी हमें जब इकाई का अंक ही देखना है तो केवल और केवल इकाई इकाई का अंक जोड़ करके भी हम इकाई का अंक प्राप्त कर सकते हैं। ये बात समझ पा रहे हैं? हमें इकाई का अंक पूरा जोड़ करके भी मिलता है और केवल इकाई इकाई के अंक को भी जोड़ करके मिल जाता है। अब इसीलिए हमने जैसे कहा चार सौ सैंतीस प्लस छः सौ बारह प्लस दो सौ एक। अब एक ही एक्सप्रेशन है, प्लस की है, ये इसका जोड़ जोड़ना है और जोड़ने के बाद हमें इसका इकाई का अंक बताना है। तो या तो हम सबको जोड़ लें और या फिर हम केवल इकाई इकाई के अंक को जोड़ लें तो भी हमें unit digit मिल जाएगा। चलिए इकाई के अंक को जोड़ते हैं, सात और दो नौ, नौ और एक दस, दस हो गया और दस में इकाई का अंक क्या आएगा? जीरो आएगा। तो अगर इस प्रकार से चाहे वो प्लस में है, चाहे वो माइनस में है, चाहे वो गुणा के रूप में है, ठीक है, उनका unit digit हम निकाल सकते हैं। जैसे बयालीस गुणा अड़सठ, तो अब हमें इसका इकाई का अंक निकालना है। तो अब इकाई का अंक निकालने के लिए आप देखेंगे कि दो और आठ का गुणा करेंगे तो सोलह आ रहा है, सोलह में इकाई का अंक छः आ रहा है, तो हमारा इकाई का अंक छः होगा। अगर हम इसका गुणा करेंगे तो गुणा करके जब जो भी संख्या आएगी लास्ट में छः आएगी। ये आप समझ पा रहे हैं। तो कोई भी एक्सप्रेशन दी हो, कोई भी समीकरण टाइप दी हो या एक संख्या श्रृंखला दी हो, अगर उसमें हमें जो है इकाई का अंक निकालना है तो उसमें कैलकुलेशन हम सिर्फ इकाई के अंक से करके और उसका इकाई का अंक ज्ञात करते हैं।
जब मैंने आपको रिमाइंडर थ्योरम पढ़ाया था तो उसमें यह भी बताया था कि किसी भी संख्या में दस का भाग दे दो, दस का भाग देने के बाद जो शेष बचता है वही इकाई का अंक होता है। तो कहीं कहीं इसमें रिमाइंडर थ्योरम का भी यूज़ करेंगे हम लोग। चलिए और कुछ देखते हैं। जैसे आपको बता दें फोर्टी टू गुणा फोर्टी थ्री गुणा फोर्टी फोर गुणा फोर्टी फाइव, आप इसका जो है इकाई का अंक बताइए क्या होगा। तो इकाई का अंक आप कैसे निकालेंगे? तो इकाई का अंक निकालेंगे दो, तीन, चार और पाँच, इन सब का गुणा करके निकालेंगे, ठीक है। लेकिन एक चीज़ आप मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, जब हमने number of trailing zeros chapter पढ़ाया था, जो टॉपिक पढ़ाया था, उसमें हमने क्या बताया था कि अगर हमें कहीं पाँच मिल जाए और गुणा के रूप में दो मिल जाए तो इसका गुणा होता है जीरो, इसका गुणा होता है एक जीरो, अर्थात दस। ये बात आप जानते हैं। तो अगर कहीं भी गुणा हो रहा है, हमें एक पाँच मिल गया और एक इकाई का अंक दो मिल गया, तो इन दोनों का जब गुणा करेंगे तो गुणा करने के बाद क्या आएगा? दस आएगा, अर्थात इकाई का अंक जीरो आएगा। जब इन दोनों का ही जीरो हो जाएगा, उस जीरो में हम किसी भी संख्या का गुणा करेंगे तो वो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। चलिए एक और संख्या लेते हैं, एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार dot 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 hundred. अब इस संख्या का हमें क्या करना है? इसका हमें गुणा करना है। तो गुणा करने के बाद में आप देख रहे होंगे कि जैसे ही हम गुणा करेंगे तो गुणा करने के साथ में इसमें पाँच आया है, बिल्कुल आया है, दो आया है। अगर हमें कहीं पाँच और दो मिल जाता है तो अंतिम अंक जीरो मिल जाता है, ये निश्चित है। इसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं होना चाहिए आपको कि अगर कहीं भी किसी भी एक्सप्रेशन में अगर हमें पाँच भी मिल रहा है और दो भी मिल रहा है तो हम उसे जीरो कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, और देखते हैं, अड़सठ गुणा उनहत्तर गुणा सत्तर गुणा इकहत्तर गुणा बहत्तर गुणा तिहत्तर और गुणा चौहत्तर, ये संख्या दी गई है। अब इस संख्या में देखिए अंतिम अंक क्या आएगा, तो अंतिम अंक देख रहे हैं एक जीरो ऑलरेडी है, तो जब जीरो का किसी भी संख्या में गुणा करेंगे तो अंतिम अंक क्या आएगा? जीरो आएगा। ये बात आप समझ पा रहे हैं कि कोई, कोई भी संख्या है और उस संख्या में अगर कहीं भी किसी भी संख्या में एक जीरो है तो जब उस संख्या के साथ किसी भी संख्या का गुणा करेंगे तो अंतिम अंक तो जीरो ही आएगा। तो इस प्रकार से हमें अंतिम अंक मिल जाता है। अगर बाय the way ये कह दे कि इसमें अंतिम अंक गैर शून्य क्या होगा, अंतिम अंक गैर शून्य क्या होगा? गैर शून्य का मतलब अंतिम जीरो है, उससे इसको कोई मतलब नहीं है, तो अंतिम जो भी हमें जीरो निकल रहा होगा उस जीरो को हम हटा देंगे। यदि दो और पाँच कहीं होंगे तो उन्हें भी हटा देंगे, ठीक है। तो कोई भी पेयर बन रहा होगा तो उसे भी हटा देंगे गैर शून्य निकालने के लिए। तो अब हमें इसमें क्या करना होगा, अब हमें इकाई इकाई के अंक को गुणा करना पड़ेगा। तो देखिए चार का तीन में गुणा करेंगे बारह आया, कितना आया? बारह। तो बारह में हम केवल एक ही अच्छे लेंगे इकाई का अंक, क्योंकि दहाई के अंक से हमें कोई मतलब नहीं है। दो आया, दो का दो में गुणा करेंगे चार, चार का एक में करेंगे चार, फिर चार का सात में करेंगे चार सत्ते अट्ठाईस, आठ आया, आठ का निम आठ निम्मा बहत्तर, दो आया और दो अट्ठे सोलह, छः आया। तो अंतिम गैर शून्य अंक होगा वो क्या होगा? छः होगा। चलिए हम एक, एक मोबाइल नंबर आपको बता देते हैं। मोबाइल नंबर है हमारा साठ इक्यावन उनचास और तेईस अठहत्तर, ये हमारा एक मोबाइल नंबर है, ठीक है। आप इसे याद कर लीजिए, ये मेरा नहीं है, <laughs> आपको याद करने के लिए बता रहे हैं, इसे आप याद कर लीजिएगा। अब इसमें याद करने में क्या है तो वो मैं आपको अभी आगे इसका यूज बताऊंगा कि इसका क्या यूज है। तो देखिए अगर हमें कहीं भी संख्या इस प्रकार से लिखी मिल जाए, ठीक है, अगर जोड़ के रूप में लिखी है संख्या, तो हम सिंपल सा क्या करेंगे, उसका जो है इकाई का अंक जोड़ करके हम उसे इकाई का अंक ज्ञात कर लेंगे। अगर गुणा के रूप में लिखी है तो फिर भी हम इकाई के अंक से गुणा करके हम उसे गुणा निक-, निकाल सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। चाहे इस प्रकार से लिखी है छः सौ सतासी गुणा चार सौ बयालीस गुणा छः सौ चौरानवे, ठीक है, और भी आगे संख्या लिखी है, तो हमें इसमें गुणा में गुणा करने में इकाई का अंक निकालने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। आप देखिए सात दूनी चौदह, चार आया, चार चौके सोलह, छः आया। तो इस प्रकार से जब हम गुणा के रूप में या प्लस के रूप में कोई भी संख्या निकालते हैं तो इकाई का अंक तुरंत निकाल लेते हैं। बात कहाँ आती है? बात आती है जब किसी के ऊपर कोई पावर हो, जब किसी भी संख्या के ऊपर कोई पावर हो तो उस पावर में फिर ये, अब इसका क्या होगा, अब इसका होगा चौबीस गुणा चौबीस गुणा चौबीस, ये सैंतालीस बार होगा, और फिर इसका गुणा करेंगे, इसका इसका सैंतालीस बार करेंगे, हम्म, इस प्रकार से होना चाहिए। तो चलिए हम इसके लिए इस मोबाइल नंबर की मदद से कुछ trick बताते हैं। देखिए शुरू में जो चार अंक हैं, शुरू में जो चार अंक हैं ये पावर पर एक ही अंक देते हैं, जैसे छः, अब छः पे पावर एक करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब छः ही होगा। छः की पावर दो करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा? छत्तीस। छत्तीस का मतलब छः, इकाई का अंक कितना होगा? छः। छः की पावर तीन करेंगे तो दो सौ सोलह, इकाई का अंक छः। छः की पावर चार करेंगे, इकाई का अंक छः। छः की पावर पाँच करेंगे, इकाई का अंक छः। छः की पावर सात करेंगे, इकाई का अंक छः। इसका मतलब ये हुआ कि छः की पावर एन कितनी भी कर दें तो इसका मतलब इकाई का अंक कितना आएगा? छः आएगा। इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो आप देखिए 416 की पावर 416 इकाई का अंक कितना आएगा? तो आप देख पा रहे हैं हमें यहाँ पर इकाई का अंक अंतिम इसी अंक का, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, केवल इकाई के अंक से मतलब। और इसकी पावर कितनी है? तो छः की पावर कितनी ही हो, छः की पावर में हमेशा छः ही आता है, तो इसका इकाई का अंक कितना आएगा? छः आएगा। चार चार हज़ार छः की पावर चार हज़ार छः, आप बताइए इकाई का अंक कितना आएगा? तो छः की पावर कुछ भी हो तो छः ही आएगा, इसमें किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं है। तो आप समझ पा रहे हैं साठ इक्यावन जो एक शुरू के चार अक्षर हैं, ये कितनी ही इस पर पावर हो, प्रत्येक अक्षर अपना समान ही अंक देता है। चलिए पच्चीस की पावर ग्यारह, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, केवल इकाई के अंक से मतलब है। तो जब पाँच की पावर कुछ भी करेंगे तो पाँच आएगा। एक लें, छः सौ ग्यारह की पावर छः सौ ग्यारह, हमें इकसठ से कोई मतलब नहीं है, केवल एक से मतलब है, और जब एक की कुछ भी पावर होगी तो उसका मान एक आएगा। चालीस की पावर नौ सौ, हमें केवल जीरो से मतलब है, और जीरो की जो पावर है कुछ भी पावर कर दो हमें आंसर में क्या आएगा? जीरो आएगा। तो आप देख पा रहे हैं साठ इक्यावन ये चार अक्षर ऐसे हैं, जब इनमें कोई भी पावर हो तो इसका मान वही आता है। चलिए एक क्वेश्चन हमने लिख लिया है, 215 की पावर 215, 216 की पावर 216 और 400 की पावर इतनी। तो आप देख पा रहे हैं अंतिम अंक पाँच है, पाँच पे कोई भी पावर लगा दो पाँच ही आएगा, प्लस छः की कोई भी पावर लगा दो छः ही आएगा, जीरो की कोई भी पावर लगा दो जीरो आएगा। तो इनके अंतिम अंक हमें मिल चुके हैं, इनको फिर से जो इनके बीच में प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह इन दोनों को जोड़ देंगे, छः पाँच ग्यारह आया तो ग्यारह का इकाई का अंक कितना आया? एक आया। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। ठीक है, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं।
छः सौ पच्चीस की पावर सत्ताईस गुणा तीन सौ छत्तीस की पावर एक सौ अठारह गुणा दो सौ ग्यारह की पावर चार सौ तीन। ये हमारा क्वेश्चन है। तो आप देखिए, जब पाँच की कोई भी पावर होगी इसका मतलब पाँच इकाई का अंक होगा, छः की कोई भी पावर होगी इसका मान छः होगा, और एक की कोई भी पावर होगी इसका एक होगा। इन सब का गुणा कर देंगे तो पाँच छः का तीस, तीस एकम तीस, अंतिम अंक क्या आएगा? जीरो आएगा। यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं हो रही होगी, ठीक है। चलिए इसके बाद इसके बाद हमारा जो है संख्या आती है चार और नौ। ये चार और नौ तो दोनों समान इनका व्यवहार है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ <clears throat> क्या व्यवहार है इनका। देखिए चार की पावर एक करेंगे तो चार आएगा, चार की पावर दो करेंगे तो सोलह आएगा यानी छः आएगा, ठीक है। चार की पावर तीन करेंगे तो चार आएगा, चार की पावर चार करेंगे तो छः आएगा, चार की पावर पाँच करेंगे तो चार आएगा, चार की पावर छः करेंगे तो छः आएगा। समझ पा रहे हैं? यानी चार की कोई भी पावर हम कर दें तो विषम पावर करते हैं तो चार खुद आता है और सम पावर करते हैं तो छः आता है। ये आप समझ गए। इसी प्रकार से नौ को जब पावर एक करेंगे तो नौ आएगा, नौ की पावर दो करेंगे तो नौ नम्मा इक्यासी एक आएगा, नौ की पावर तीन करेंगे तो नौ आएगा, नौ की पावर चार करेंगे तो एक आएगा, नौ की पावर पाँच करेंगे तो नौ आएगा और नौ की पावर छः करेंगे तो एक आएगा। आप समझ पा रहे हैं? इस प्रकार से हम चार और नौ को समान व्यवहार के कारण इनको एक ही ग्रुप में रखा गया है। तो चार की जब विषम पावर होती है एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, तो संख्या स्वयं आ जाती है, ठीक है। नौ पे भी विषम पावर होती है तो संख्या स्वयं आ जाती है। और जब नौ पे सम पावर होती है तो नौ नंबर इक्यासी एक आता है, ऐसे समझ लीजिए। नौ पे पावर छत्तीस है, सम है तो नौ नंबर इक्यासी, बस नौ के वर्ग को याद कर लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से चार पे पावर सम है तो चार के वर्ग को याद कर लीजिए, चार चौके सोलह, छः आएगा। इस प्रकार से हमें इसे याद करना पड़ेगा। चलिए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं इसे। दो सौ चार की पावर एक सौ अठारह प्लस तीन सौ उन्नीस की पावर सत्ताईस प्लस दो सौ चौहत्तर की पावर एक सौ एक। अब आप देखिए कि अंतिम अंक क्या है, इकाई का अंक चार है, तो चार की पावर क्या है, सम है, तो चार की पावर सम है तो चार चौके सोलह, छः आएगा।
अगर यहाँ पर विषम पावर होती तो चार खुद आता। चार की पावर क्या है? चार की पावर सम है, सम है तो चार चौके सोलह। जब पावर सम होती है तो जो वर्ग वाला अक्षर होता है वही आता है। नौ की पावर विषम है तो नौ खुद आएगा, चार की पावर विषम है तो चार खुद आएगा। समझ पा रहे हैं आप? जब चार और नौ में अगर इनकी विषम पावर होती है तो ये संख्या खुद आती है, ठीक है। और जब इनकी पावर सम हो जाती है तो इनका जो वर्ग में अक्षर आता है वही अक्षर आता है, ठीक है। तो अब इनके बीच में प्लस का चिन्ह है तो हम इसे आसानी से जोड़ सकते हैं। छः और नौ पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, उन्नीस में इकाई का अंक क्या आएगा? इकाई का अंक नौ आएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? नौ हो जाएगा। तो आप समझ पा रहे हैं, चार नौ समान व्यवहार के कारण इनको अलग ग्रुप में रखा गया है। साठ इक्यावन इनका समान व्यवहार है, ये ये केवल एक अंक देते हैं और ये केवल दो अंक देते हैं। समझ पा रहे हैं? ये मोबाइल नंबर बड़ा काम का है। ये चार अक्षर हैं, एक से लेकर के नौ तक और एक जीरो, दस अक्षर हो गए। तो चार अक्षर ये वाले जो चार अक्षर हैं वो एक अंक देते हैं और ये वाले चार दो अक्षर हैं ये दो अंक देते हैं और ये वाले चार अक्षर हैं वो चार अंक देते हैं। चलिए अब एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। अगर कोई भी संख्या छः है, छः पे हम कोई भी पावर लगाएं छः ही आएगा। जीरो पे कोई भी पावर लगाएं जीरो ही आएगा। पाँच पे कोई भी पावर लगाएं हैं पाँच ही आएगा और एक पे कोई भी पावर लगाएं तो एक ही आएगा। ये हम बता चुके हैं पिछले वीडियो में। चार की पावर सम करें तो संख्या स्वयं आएगी और चार की पावर सॉरी चार की पावर अगर विषम करें तो संख्या स्वयं आएगी और चार की पावर अगर सम करें तो संख्या छः आएगी। इसी प्रकार से नौ की पावर विषम करेंगे तो संख्या नौ ही आएगी और नौ की पावर अगर सम करेंगे तो इकाई का अंक एक आएगा। ये हम पहले पिछले वीडियो में आपको बता चुके हैं। आज हम शुरू करेंगे दो तीन सात आठ, इनका क्या कॉन्सेप्ट है और ये पावर जब इन पे पावर होती हैं तो उन पावर्स में ये किस प्रकार से अपना रूप देते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले दो की बात करते हैं। दो की पावर एक पावर होगी तो ये दो आएगा। दो की पावर दो का मान होता है चार, दो की पावर तीन का मान होता है आठ और दो की पावर चार का मान होता है सोलह। सोलह में छः ही आता है। दो की पावर पाँच होगी तो फिर दो आएगा, छः पावर होगी तो फिर चार आएगा और सात पावर होगी तो आठ आएगा। और इसके बाद में अगर आठ पावर होगी तो ये फिर से छः आ जाएगा। तो आप यहाँ एक चीज़ समझ रहे होंगे कि इसने जो है दो चार आठ छः चार बार दिया, फिर दो चार आठ छः दिया, फिर दो चार आठ छः दिया, तो इसका यही क्रम आगे चलता रहता है। तो कहने का मतलब अगर दो की पावर एक पे जो वैल्यू होगी इकाई के अंक की, वही दो की पावर पाँच की वैल्यू होगी और वही दो की पावर नौ की वैल्यू होगी। कहने का मतलब प्लस चार करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। दो की पावर चार सौ की जो वैल्यू होगी इकाई के अंक की, वही दो की पावर चार सौ चार की होगी। यानी कि अगर कोई भी दो का अंक है उस पर अगर चार पावर और बढ़ा दी जाए तो इकाई के अंक पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चाहे पावर घटा दें या पावर बढ़ा दें, चार का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो दूसरे शब्दों में कहें, दो की पावर एन की इकाई का अंक वही होगा जो दो की पावर एन प्लस चार का होगा। आप समझ पा रहे हैं? अगर पावर हम चार बढ़ा दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो दो की पावर जो एन का होगा वही दो की पावर, दो की पावर एन में जो इकाई का अंक होगा वही दो की पावर एन प्लस चार प्लस चार प्लस चार डॉट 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 वही वैल्यू होगी। आप समझ पा रहे हैं? तो कहने का मतलब ये हुआ कि दो की पावर जो भी हमें मिलती है, अगर उसमें से चार घटा दें, चार जोड़ दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब आप देखेंगे दो की पावर सत्ताईस। अब आप बताइए इसमें इकाई का अंक क्या होगा। तो देखिए दो की पावर सत्ताईस को हम जो है दो की पावर सत्ताईस में चार का भाग देंगे, चार पंजे बीस, चार छिक्का चौबीस, दो की पावर चौबीस प्लस तीन लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। तो आप देखेंगे कि जब हमने इसमें भाग दिया तो जो चार घटा दें या चार का कोई गुणक घटा दें, ठीक है, चार का कोई गुणज घटा देते हैं तो उस पर कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। तो हम केवल देखेंगे दो की पावर तीन, और दो की पावर तीन में हमें पता है इकाई का अंक आठ होता है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझ में आई, जो भी संख्या है हम इसमें चार का भाग देने के बाद केवल रिमाइंडर देख सकते हैं। तो आप देखिए चार सौ बारह की पावर चार सौ इक्कीस है, तो हमें सबसे पहले इकाई का अंक देखा दो हुआ। अब इसमें जो है चार का भाग दिया तो भाग देने के बाद शेष क्या बचा, एक बचा। तो हमारा सवाल बनता है दो की पावर एक अर्थात दो, इसमें इकाई का अंक हमें मिल गया। और देखते हैं इकतालीस बत्तीस की पावर छः सौ अड़तीस, तो हमें इकाई का अंक दो है हमारे पास, तो दो की पावर अब चार में चार का जब हम किसी संख्या में भाग देते हैं और रिमाइंडर निकालते हैं तो केवल दो अंकों से ही रिमाइंडर निकल आता है हमारा। तो चार नंबर छत्तीस, तो रिमाइंडर बचा दो, तो यहाँ हो जाएगा दो। तो अब हमारा सवाल हो जाएगा दो की पावर दो और हमारा इकाई का अंक क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो आप यहाँ पर समझ पा रहे हैं, दो में जो भी पावर हो उसमें हम चार घटा देते हैं या चार का भाग दे देते हैं, तो चार का भाग देने के बाद जो भी शेष बचता है, जो रिमाइंडर बचता है, वही रिमाइंडर हम उस अंक पर लगाते हैं और उसी के आधार पर हम इकाई का अंक ज्ञात करते हैं।
चलिए अब देखते हैं हम तीन। तीन की पावर एक का मान होता है तीन, तीन की पावर दो करेंगे तो ये हो जाएगा नौ, तीन की पावर तीन करेंगे तो सत्ताईस होता है, सत्ताईस की सात, तीन की पावर चार करेंगे तो इक्यासी, इक्यासी की एक। उसके बाद फिर तीन से पावर पाँच करेंगे तो ये फिर से तीन आएगा, फिर से नौ आएगा, फिर से सात आएगा, फिर एक आएगा, फिर और बढ़ाते हैं पावर, फिर तीन आएगा, फिर नौ आएगा, फिर सात आएगा, एक आएगा। इसी प्रकार से क्रम चलता रहता है। कहने का मतलब ये जो हमारा तेईस अठहत्तर है, जो संख्या है, दो, तीन, सात और आठ, ये सभी संख्याएं एक निश्चित पैटर्न पर काम करती हैं। चारों संख्याएं इनका व्यवहार समान है, इसलिए हमने इनको एक ग्रुप में रखा है। तो तीन पे कोई भी पावर होती है उसमें हम चार का भाग देने के बाद जो शेष बचता है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ से उसकी पावर देख लेते हैं। इसी प्रकार से हम सात का देखते हैं, इसी प्रकार से आठ का देखते हैं। ठीक है, तो अब आप देखिए यहाँ से जो है सात की पावर देखिए, सात की पावर एक करेंगे तो सात आएगा, सात की पावर दो करेंगे तो सात सत्ते उनचास आएगा, उनचास के हम चार लिखेंगे। सात की पावर तीन करेंगे तो तीन सौ तैंतालीस आएगा तो तीन लिखेंगे, सात की पावर चार करेंगे तो एक लिखेंगे। आप देख पा रहे हैं ये सात का हो गया। इसी प्रकार से आठ करेंगे तो आठ की पावर एक होगी आठ, आठ की पावर दो करेंगे आठ अट्ठे चौंसठ, चार होता है। आठ की पावर तीन करेंगे तो याद करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे आठ एकम आठ, अब आठ का इसमें गुणा करो तो चौंसठ तो चार आ गया। फिर आठ के पावर तीन करनी है तो इसमें फिर से आठ का गुणा कर दो तो आठ चौके बत्तीस, दो आ गया। फिर आठ की पावर चार करेंगे तो इसमें आप फिर आठ का गुणा कर देंगे, आठ दूनी सोलह, छः आएगा। फिर आठ की पावर पाँच करेंगे तो आठ आठ का इसमें गुणा कर देंगे, आठ छः अड़तालीस। फिर आठ की पावर छः आ गया तो चार आएगा, फिर दो आएगा, फिर छः आएगा। यानी इस प्रकार से ये पैटर्न चलता रहता है। तो आप देख पा रहे हैं तीन, सात, आठ और दो, ये सब क्या करते हैं, ये सब संख्याएं चार रिमेन जब पावर करते हैं तो केवल चार अंकों में ही इनके पावर खुलते हैं, चार से बाहर नहीं जाता है। तो अब आप देखेंगे एक पावर, दो पावर, तीन पावर और चार पावर। दो क्या क्या देता है, तो दो देता है दो, चार, आठ और छः। तीन क्या देता है, तीन देता है तीन, नौ, सात और एक। ठीक है, सात क्या देता है, सात देता है सात, नौ, तीन और एक। उसके बाद में आठ क्या देता है, आठ देता है आठ, चार, दो और छः।
चाहो तो आप इसको याद कर सकते हो, अगर याद नहीं करना चाहते हो तो कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो। दो का तो आप निकाल सकते हो, तीन का भी निकाल सकते हो, तीन तिया नौ, नौ में फिर तीन का गुणा करें सत्ताईस, नौ तीन सत्ताईस, सात आया, सात में फिर तीन का गुणा करेंगे वो तीन सत्ते इक्कीस, एक आ गया, सात सत्ते उनचास, नौ आया, सात नौ तिरसठ, तीन आ गया, सात तिया इक्कीस, एक आ गया, आठ अट्ठे चौंसठ की चार आ गया, फिर आठ चौके बत्तीस की दो आ गया, फिर आठ दूनी सोलह की छः आ गया। इस प्रकार से याद कर लीजिए तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। और आपको <clears throat> साठ इक्यावन की याद करने की ज़रूरत नहीं है और उनचास की भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस प्रकार से आप कोई भी संख्या पे कोई भी पावर होती है तो हम उसे यहाँ से कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो चलिए इस पर कुछ हम एग्जाम्पल लेते हैं। <clears throat> छब्बीस की पावर छब्बीस प्लस सत्ताईस की पावर सत्ताईस प्लस अट्ठाईस की पावर अट्ठाईस प्लस तेईस की पावर तेईस। ठीक है, अब हमें इसका जो योग है, हमें उस योग का इकाई का अंक निकालना है। तो चलिए इकाई का अंक निकालते हैं। छः की पावर कुछ भी कर दो छः ही आएगा, आप पिछली बार समझ पा गए समझ रहे होंगे। सात की पावर सत्ताईस है, सत्ताईस में चार का भाग दीजिए पहले, तो चार का भाग देने के बाद में रिमाइंडर हमारा कितना आएगा, प्लस के तीन आएगा। तो चार सात की पावर तीन मानेंगे तो सात की पावर तीन पे हमारा तीन देता है। सात की पावर तीन करेंगे तो सात सत्ते उनचास और उनचास नौ में फिर सात का करेंगे सात नौ तिरसठ, तीन आ गया। अट्ठाईस में आठ अट्ठाईस है, चार सत्ते अट्ठाईस, बिल्कुल सही बात है। जब चार का भाग देते हैं किसी भी संख्या में और अगर हमारा भागफल देने के बाद जीरो शेष बचता है तो उस दशा में हम रिमाइंडर चार मानते हैं। ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, तो अब क्या हुआ कि आठ की पावर चार और आठ की पावर चार कितना देती है, छः देती है। अब इसके बाद तीन की पावर तेईस, तेईस में चार से भाग देंगे तो तीन शेष बचेगा। जब तीन शेष बचेगा तो तीन की पावर तीन, तीन की पावर तीन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सात आए। इस प्रकार से ये यहाँ पर सवाल हो रहा है। तो अब आप देखिए छः और तीन नौ, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, बाईस की इकाई का अंक कितना होगा, बाईस में इकाई का अंक दो होगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का इकाई का अंक दो हो गया। अब आप एक चीज़ सीख चुके हैं, एक से लेकर के नौ तक और जीरो, इन संख्याओं के ऊपर कोई भी इकाई का अंक आ जाए, कोई भी पावर आ जाए तो उसमें आप इकाई का अंक निकाल सकते हैं। इतना आपकी समझ में आ चुका है।
चलिए एक क्वेश्चन लेते हैं। 111 की पावर 111, 222 की पावर 222, 333 की पावर 333 और 444 की पावर 444। इस एक्सप्रेशन में इकाई का अंक बताना है, यूनिट डिजिट बताना है। तो आप देख पा रहे होंगे एक की पावर कुछ भी कर दो एक ही आएगा, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। दो की पावर, दो की पावर कितनी है, चार का इसमें भाग देंगे अंतिम दो अंक में, चार पंजे बीस, अंतिम दो अक्षर में देना, पूरे में नहीं देना, अंतिम दो अंकों में देना है। तो कितना आया, शेष कितना बचा, दो, दो की पावर दो अर्थात चार प्लस तीन की पावर, देखो तैंतीस में चार का भाग देंगे, चार अट्ठे बत्तीस, रिमाइंडर कितना आया प्लस वन, तीन की पावर एक, इसका मतलब आया तीन, चार, चार पे पावर सम है, चार पे पावर विषम होती है तो संख्या खुद आती है, चार की पावर सम होती है, चार चौके सोलह, छः आएगा। समझ पा रहे हैं? चार पे पावर अगर विषम होती है तो संख्या स्वयं आती है, और चार की पावर अगर सम होती है तो चार चौके सोलह, यानी जो उसका वर्ग का अक्षर होता है वही आता है। तो अब हमारा इतना आ चुका है, अब हम इसमें जोड़ लेंगे छः और तीन नौ, नौ एक दस, दस और चार चौदह, चौदह में इकाई का अंक कितना आएगा, चार आएगा। आप समझ पा रहे हैं कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। अब आप देखिए इसी टाइप का और क्वेश्चन ले लेंगे। फैक्टोरियल वन प्लस फैक्टोरियल दो प्लस फैक्टोरियल तीन प्लस फैक्टोरियल चार dot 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 factorial hundred. अब इसमें देखना है कि अंतिम जो इसका जोड़ है, इस जोड़ में अंतिम क्या अंक आएगा। तो आप देख पा रहे हैं फैक्टोरियल का मतलब आप समझते होंगे, जैसे फैक्टोरियल दो का मतलब होगा दो, फैक्टोरियल तीन का मतलब होगा तीन गुणा दो गुणा एक यानी छः, फैक्टोरियल चार का मतलब होगा चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, और फैक्टोरियल पाँच का मतलब होगा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो आप देखिए इसका गुणनफल कितना आएगा, पाँच भी आ रहा है, दो आ रहा है, जब इसका गुणा करेंगे तो जीरो आ जाएगा। तो फैक्टोरियल पाँच का मतलब लास्ट में एक जीरो, फैक्टोरियल छः का मान निकालेंगे उसमें भी एक जीरो, फैक्टोरियल सात में भी एक जीरो, यानी चार के बाद में जितनी संख्या होंगी उन सब में एक एक जीरो आ रहा होगा। तो हम फैक्टोरियल चार से पहले की जो भी संख्या है उनको जोड़ लेते हैं। तो दो और छः आठ, आठ और चार बारह, समझ पा रहा है? और फैक्टोरियल एक का मतलब एक, ये भी लिख लेते हैं। तो एक और दो तीन, तीन और छः नौ, नौ और चार तेरह, इनका एक से लेकर के चार तक का जो टोटल है वो हमारा अंतिम इकाई का अंक तीन आ गया। इसके बाद शेष जितने भी अंक हैं उनमें इकाई का अंक जीरो आ गया। तो जब जीरो जीरो सबको जोड़ेंगे तो इकाई का अंक जीरो ही आएगा, और जीरो में फिर तीन को जोड़ेंगे तो इकाई का अंक हमारा तीन ही आएगा। तो आप ये समझ पा रहे हैं, बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। सात सौ तेईस की पावर सात सौ तेईस माइनस चार सौ अट्ठाईस की पावर चार सौ अट्ठाईस, इसमें से इसको घटाएंगे तो इकाई का अंक क्या होगा? चलिए हम यहाँ देखते हैं तीन की पावर कितनी है, तेईस। तेईस में हम क्या करेंगे, चार का भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना आ गया, रिमाइंडर आ गया हमारा चार पंजे बीस, तीन रिमाइंडर आ गया, तो तीन की पावर तीन का मतलब होता है सत्ताईस। सत्ताईस में इकाई का अंक सात आएगा, माइनस आठ में रिमाइंडर कितना आएगा, चार का भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा जीरो, और जीरो को हम क्या मानेंगे, जीरो को हम मानेंगे चार। तो आठ की पावर चार का मतलब होता है छः। ठीक है, ये आपको याद करने पड़ेंगे। जब आप याद कर लेंगे तो आप सवालों को बहुत आसानी से कर सकते हैं। मैं नहीं समझता किसी भी सवाल में बीस पच्चीस सेकंड से ज़्यादा का समय लगे। तो इस सात में से छः घटाएंगे तो एक आएगा। ठीक है, एक और क्वेश्चन लेते हैं। दो सौ चौदह की पावर दो सौ चौदह माइनस तीन सौ तेरह की पावर तीन सौ तेरह की पावर तीन सौ तेरह। ठीक है, तो आप इस प्रकार से यहाँ पर देख पा रहे हैं। हालांकि ये संख्या बड़ी है तो हम इसे एक और मान लेते हैं। <clears throat> अब यहाँ पर देखिए चार की पावर सम है, जब चार की पावर सम है तो इसका मान आएगा छः, समझ पा रहे हैं, माइनस तीन की पावर चार का भाग देंगे, चार का भाग देंगे तो रिमाइंडर आएगा एक, चार तीन बारह, एक आएगा तो तीन की पावर एक करेंगे तो तीन ही आएगा। तो छः में से तीन घटा देंगे तो हमारा इकाई का अंक कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है इस लेवल में। अब आप यहाँ पर एक चीज़ देखिए, अगर यहाँ पर रिमाइंडर तीन बचता या यहाँ पर जो है ग्यारह पावर होती तो चार का भाग देंगे तो रिमाइंडर हमारा कितना आएगा, तीन आएगा, और तीन की पावर तीन करेंगे तो इकाई का अंक कितना आएगा, सात आएगा। ठीक है, तो अब आप यहाँ पर माइनस एक बचाएंगे क्या? आप यहाँ पर माइनस एक न बचाइएगा।
आप जो प्लस की संख्या है उसको दस एक्स्ट्रा मान सकते हैं, क्योंकि ऊपर जब छः होती है नीचे सात होती है, जब इसे घटाते हैं तो यहाँ पर हम सोलह ही तो मानते हैं, तभी तो घटा पाते हैं। तो सोलह में से सात घटाएंगे तो हमारा नौ आएगा। समझ पा रहे हैं? और अगर आप इस प्रकार से निकालते हैं, ऐसे नहीं करते तो माइनस एक निकालते हैं तो फिर हमें इसे दस में से माइनस करना होता है। ठीक है, यहाँ पर चाहे तो आप दस यहाँ बढ़ा सकते हैं या फिर दस यहाँ बढ़ा सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा आप यहीं बढ़ा लीजिए। जो भी संख्या है अगर उस संख्या से वो संख्या नहीं घट रही है तो आप उस संख्या में दस बढ़ा सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है। ठीक है, इस प्रकार के कॉन्सेप्ट भी कभी-कभी आते हैं। जो आपने एक अंतिम संख्या पढ़ी थी तेईस अठहत्तर, तेईस अठहत्तर, तो ये किसी भी पावर में अपना मान, इनका खुद का मान नहीं आता। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ ये संख्या जो है तेईस अठहत्तर एक ऐसी संख्या है, ये अंक किसी भी पावर में नहीं आते, यानी कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या होगी, कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या होगी उसमें ये अंक नहीं हो सकते। आप समझ पा रहे हैं? कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या है उसमें दो और तीन और सात और आठ ये इकाई के अंक नहीं हो सकते। कभी-कभी इस प्रकार के क्वेश्चन आ जाते हैं। आप बताइए निम्न में से कौन किसी का वर्ग नहीं हो सकता। अगर अंतिम में दो आ रहा है, अंतिम में तीन आ रहा है, अंतिम में सात आ रहा है या अंतिम में आठ आ रहा है तो वो संख्या किसी भी संख्या का वर्ग नहीं हो सकती। ये तेईस अठहत्तर जो संख्या है ये इस प्रकार का भी एक गुण है इसमें। चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं। पाँच सौ इकसठ गुणा पाँच सौ बासठ गुणा पाँच सौ तिरसठ गुणा dot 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 छः सौ। आप इसमें बताइए अंतिम इकाई का अंक क्या होगा। तो आप देख पा रहे हैं अंतिम में डबल जीरो है, जब इसका किसी में गुणा करेंगे तो जीरो तो आ ही जाएगा। ठीक है, अगर हम 600 की जगह यहाँ पर 599 ले लें तो फिर भी आप देख पा रहे हैं इसमें दो आ रहा है और यहाँ पर पाँच सौ पैंसठ भी आया होगा, इसमें पाँच आ रहा है और इन दोनों का गुणा करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, इकाई का अंक जीरो आ जाएगा। तो अब थोड़ा सा सोचने की भी ज़रूरत है। ठीक है, आप ऐसे करते रहोगे, एक दूनी दो, दो तीन छः, छः पंजे तीस, इस प्रकार से भी करते रहोगे तो बहुत सारा समय लगेगा। तो थोड़ा सोचने की भी ज़रूरत है। इस प्रकार के जो कॉन्सेप्ट्स हैं इनमें थोड़ा ये दिमाग लगा लिया जाए कि अंतिम अंक जब दो और पाँच आ रहा है तो इकाई का अंक तो जीरो हो ही जाएगा। चार सौ इकहत्तर की पावर चार सौ इकहत्तर गुणा कर लेते हैं। गुणा चार सौ बहत्तर की पावर चार सौ बहत्तर dot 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 चार सौ निन्यानवे की पावर चार सौ निन्यानवे। आप देख रहे होंगे इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे करेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए कि क्या इसमें जो है ये सम संख्या है और सम संख्या में कोई भी पावर आए सम ही आएगी, यानी इसमें दो जरूर होगा। ये बात आप समझ पा रहे हैं। इसी प्रकार से 475 आएगा और 475 की पावर 475 भी होगा। इसमें जो है पाँच की कोई भी पावर होगी, इसमें पाँच जरूर आएगा। और इन दोनों का गुणा हो रहा है तो इन दोनों का गुणा हो रहा है तो ये क्या हो जाएगा, पाँच दूनी दस, यानी इकाई का अंक क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल सी चीज़ें हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। और चलिए और देखते हैं। <clears throat> पाँच की पावर तीन गुणा दो की पावर चार हज़ार एक, इसमें जो है हजारवें स्थान पर क्या अंक आएगा, हजारवें स्थान पर, यानी इधर से एक दो तीन चौथा अक्षर क्या आएगा, ये पूछा है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे कि पाँच की पावर तीन है और दो की पावर तीन कर दें तो ये एक तीन जीरो के पेयर बन जाएंगे। तो आप देखिए इसे ऐसे लिख देंगे, पाँच की पावर तीन गुणा दो की पावर तीन, ठीक है, और गुणा दो की पावर तीन नौ नौ आठ। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि इसमें से दो की पावर तीन अलग कर लिया है और दो की पावर उनतालीस सौ अठानवे अलग कर लिया है। अब आप देख पा रहे होंगे इसका मतलब क्या होता है। पाँच और दो का गुणा करते हैं तो एक जीरो आता है, जब इस प्रकार के तीन पेयर बनते हैं तो तीन जीरो आएंगे। समझ पा रहे हैं, तीन जीरो आएंगे। इसके बाद में यहाँ पर संख्या क्या आएगी, यहाँ पर संख्या ये आएगी। तो अब इसमें इकाई का अंक क्या होगा, इसमें जो इकाई का अंक होगा वो यहाँ पर आएगा और यही एक दो तीन यही चौथे स्थान पर होगा, यानी एक हज़ारवें स्थान पर होगा। तो चलिए दो की पावर यहाँ से भाग देंगे तो रिमाइंडर दो आएगा और दो की पावर दो करेंगे तो हमारे रिमाइंडर चार आएगा। तो हज़ारवें स्थान पर क्या होगा, चार होगा। एक अच्छा क्वेश्चन है, ये भी SSC में आ चुका है। तो इस प्रकार से भी हम कभी-कभी सोचना पड़ता है, सिर्फ बात सोचने पर डिपेंड है आप किस प्रकार से सोचते हैं। और सोचने का काम तभी होता है जब आप कम से कम सौ, दो सौ, पाँच सौ उदाहरण कर चुके होंगे। देखिए इस प्रकार से भी क्वेश्चन आता है, तीन चार चार तीन इसकी पावर एन है और इसमें इकाई का अंक जो है सात है, इसमें इकाई का अंक कितना है, सात है। तो हमें पाँच तीन तीन सात और इसकी पावर एन, इसमें इकाई का अंक क्या होगा, इसमें इकाई का अंक क्या होगा? तो आप ध्यान से देखिए, तीन की कौन सी पावर में सात आता है? तीन पे जो पावर होगी तो कौन सी पावर होगी जब इकाई का अंक सात आता है? तो आप देख पा रहे हैं इकाई का अंक तीन की पावर तीन पे सात आता है, तो इसका मतलब यहाँ पर तीन होगा, यहाँ पर तीन होगा तभी तो सात आएगा। तो अब जब तीन होगा तो इस पर भी हम तीन करेंगे और इसकी हम मान निकालेंगे तो सात की पावर तीन करेंगे तो सात सत्ते उनचास और सात निम्मा तिरसठ, तो सात की पावर जब तीन होता है तो हमें इकाई का अंक कितना मिलता है, तीन मिलता है। बिल्कुल सिंपल सी लॉजिक है, अब थोड़ा सा पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। चलिए एक और इसी प्रकार का कोई क्वेश्चन लेते हैं। दो सौ तेरह गुणा चार पाँच छः गुणा वन एट एक्स, ये कोई संख्या है, एक्स कोई unit digit है इसका, और जब इसका हम गुणा करते हैं तो जो इकाई का अंक है वो हमारा आ रहा है एक्स प्लस टू। सवाल हमारा इस प्रकार से है, संख्या, ये संख्या लिखी है, जब इनका गुणनफल करते हैं तो गुणनफल में जो हमारा इकाई का अंक है वो हमारा इकाई का अंक एक्स प्लस टू आता है, तो हमें एक्स की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो आप देख पा रहे होंगे कि हमें इस इकाई का इकाई का गुणा करेंगे, गुणा करने के पर हमें इतना मिलना चाहिए। तो तीन छिक्के अठारह, आठ, आठ का एक्स में गुणा करेंगे तो आठ गुणा एक्स आएगा और यहाँ आएगा एक्स प्लस टू। तो आप देख पा रहे हैं आठ का अगर एक में गुणा करेंगे तो आठ एकम आठ और एक प्लस दो तीन नहीं आ रहा। दो का करेंगे आठ दो में सोलह, छः आना चाहिए तो दो और दो चार होता है, आठ तिया चौबीस, चार आना चाहिए, तीन दो पाँच होता है। तो x की वैल्यू छः रखते हैं तो आठ सिंह अड़तालीस, आठ आना चाहिए और छः और दो आठ आना चाहिए, तो x की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, आठ आ जाएगी। तो ये बहुत सारे सवाल हैं। जब भी मैं यहाँ पर कोई भी सवाल लिखता हूँ तो वीडियो को पोज कर देना चाहिए। पोज करने के बाद में उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करना चाहिए। जब आप कोशिश करेंगे, अगर आपसे बन जाता है तो अच्छी बात है, नहीं बनता है तो आपने कम से कम दिमाग तो दौड़ाया। जब दिमाग दौड़ाया तो जो कायदे आपने जो फार्मूलाज लगाए होंगे, जिस प्रकार से आपने सोचा होगा, कम से कम आगे जब सॉल्व इसमें वीडियो में देखेंगे तो कम से कम वो कायदा नहीं मिलेगा तो कुछ आपके माइंड में अतिरिक्त आप सीखने की प्रवृत्ति जागेगी। तो इसीलिए कोई भी क्वेश्चन जब हम यहाँ लिखते हैं तो उसके बाद तुरंत वीडियो को पोज कर देना चाहिए और उसके बाद में उसे करने की कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> एक की पावर एक गुणा दो की पावर दो गुणा तीन की पावर तीन गुणा चार की पावर चार, इसी प्रकार हंड्रेड की पावर हंड्रेड। आप बताइए इसमें इकाई का अंक क्या होगा? तो एक चीज़ समझ लीजिए, अगर कोई भी रेगुलर एक्सप्रेशन बन रही है उस पर कोई भी पावर हो, उस पर कोई भी पावर हो, अंतिम अंक जीरो ही होता है, ये निश्चित है, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं दो आ ही रहा है और पाँच आ ही रहा है। अगर दो और पाँच और गुणा के रूप में आ रहे हैं तो सीधा का सीधा आंखें बंद करके उसमें जीरो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। दो की पावर तीन इसकी पावर चार गुणा तीन की पावर चार इसकी पावर पाँच गुणा चार की पावर पाँच की पावर छः, ठीक है, और इस प्रकार से बीस की पावर इक्कीस की पावर बाईस, इस प्रकार से ये क्वेश्चन बन रहा है। तो आप देख पा रहे हैं इसे किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, आपका तो दिमाग ही कन्फ्यूजन हो जाएगा कि इसमें क्या किया जाए। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे यहाँ पर पाँच की पावर छः की पावर सात है, तो पाँच की कोई भी पावर होगी इसमें इकाई का अंक पाँच ही होगा, ठीक है, और ये सम संख्या दो की पावर कोई भी होगी इसमें सम संख्या ही आएगा, अर्थात दो ही आएगा। दो का मतलब दो आए, चार आए, छः आए, आठ आए, कोई मतलब नहीं है। और जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो हमारा शून्य आना तय है। तो इस प्रकार से हम सबसे पहले शून्य को देखेंगे, कहीं शून्य तो नहीं आ रहा। अगर शून्य आ रहा है तो फिर हमें इसकी कैलकुलेशन करनी ही नहीं है, शून्य सीधा का सीधा हम बना देते हैं। चलिए क्वेश्चन है वन थर्टी सेवन इसकी पावर तेरह और इसकी पावर सैंतालीस, ठीक है, इसमें इकाई का अंक क्या होगा, आपको ये क्वेश्चन बताना है। तो आप देखते हैं कभी भी जब पावर के ऊपर ब्रैकेट लगा के पावर होता है तो पावर पावर का गुणा हो जाता है। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे सात की पावर कितना हो जाएगा, तेरह गुणा सैंतालीस। अब आप समझ रहे होंगे इन दोनों का गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद चार का भाग देंगे तब शेष निकालेंगे। यही तो आपके माइंड में टच कर रहा है कि जो भी पावर होती हैं उन पावर में हम चार का भाग देते हैं और चार का भाग देने के बाद जो शेषफल आता है वही तो यहाँ लिखते हैं और वही पावर लगा देते हैं। जैसे अगर यहाँ पर एक बचता है तो सात की पावर एक, दो बचता है तो सात की पावर दो, तीन बचता है तो सात की पावर तीन और जीरो बचता है तो सात की पावर चार। यही अभी तक लॉजिक पड़े हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा रिमाइंडर थ्योरम लगाइए। तेरह गुणा सैंतालीस, अगर हमें इसे चार से भाग दें तो शेष क्या बचेगा? तो चाहे तो हम गुणा करके भाग दे लें तो शेष निकाल सकते हैं, या अलग-अलग निकाल के भी हम इसमें शेष निकाल सकते हैं। तो देखिए चार तीन बारह प्लस एक बचा, ठीक है, और यहाँ पर प्लस तीन बचा, और इन दोनों के बीच में गुणा है तो तीन एकम तीन, तो रिमाइंडर प्लस का तीन बचा।
आप रिमाइंडर थ्योरम पढ़ चुके हैं इसलिए मैंने इसको बता दिया है। तो रिमाइंडर यहाँ पर तीन बचेगा, तो हमारा सात का पावर कितना आएगा, तीन आएगा, और सात की पावर तीन हमें क्या देता है, तीन देता है। समझ रहे हैं? तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, पीछे जो भी आप पढ़ चुके हो तो वो सब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, तभी आप जो है सब टॉपिक एक दूसरे से रिलेटेड हैं। तो इस प्रकार से कभी-कभी क्वेश्चन आते हैं। टाइम बचाने के लिए हमें कॉन्सेप्ट का यूज़ करना पड़ता है। अब देखिए एक क्वेश्चन है जो सी डी एस 2019 में आया है, तीन की पावर 98 माइनस तीन की पावर 89। अब इसमें बताइए इकाई का अंक क्या होगा। वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चन करने की सॉल्व कोशिश कीजिए, जब आपका आंसर आ जाए उसके बाद वीडियो दोबारा से चालू कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर चार का भाग देंगे हम, चार का भाग देंगे तो कितना आएगा, दो आएगा। तो तीन की पावर दो कितना होता है, नौ होता है, माइनस। अब यहाँ पर तीन की पावर कितना आएगा, चार का भाग देने पर एक आएगा, तो तीन की पावर एक तीन होगा और नौ में से तीन घटाएंगे तो हमारा छः आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। तो कभी-कभी ज़्यादा सिंपल दिखने वाले क्वेश्चन सिंपल होते हैं और कभी-कभी ज़्यादा टफ दिखने वाले भी क्वेश्चन सिंपल होते हैं। कठिन तो कोई होता ही नहीं है अगर आपको लॉजिक क्लियर है तो। अगर आपको उसकी थ्योरी पता नहीं है, उसका लॉजिक पता नहीं है, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, तो वो तो क्वेश्चन आपके लिए टफ होने ही वाला है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे कोई भी संख्या लिखते हैं चार तीन पाँच पाँच और इसकी पावर चार तीन सात सात प्लस वन सिक्स फोर थ्री और इसकी पावर फोर जीरो वन। इसे हम एक ब्रैकेट में बंद कर रहे हैं और मल्टीप्लाई फोर थ्री नाइन इस पर पावर सिक्स जीरो नाइन ले लें, माइनस फाइव वन फोर और इस पर पावर ले लें थ्री वन वन। अब इसका इकाई का अंक हमें ज्ञात करना है, क्या आएगा। तो चलिए देखते हैं। पाँच की पावर कुछ भी करते पाँच ही आएगा। अब बात करते हैं तीन की पावर चार का भाग दे लें यहाँ पर, तो आप देख पा रहे हैं अंतिम दो अंक में भाग देंगे शेष एक आएगा। तो तीन की पावर एक करेंगे तो हमारा रिमाइंडर वो इकाई का अंक तीन आएगा। गुणा करते हैं, नौ की पावर विषम है, नौ की पावर विषम है तो संख्या स्वयं आएगी, माइनस चार की पावर विषम है, संख्या स्वयं आएगी चार। बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट है, आपको बस कैलकुलेशन माइंड में सोचने की ज़रूरत है। तो ये आ जाएगा आठ और ये आ जाएगा पाँच, तो आठ पंजे चालीस, इकाई का अंक कितना आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, चलिए और एग्जाम्पल लेते हैं कुछ।
एक सीजीएल मेंस में क्वेश्चन आया है, वो मैं आपको बता देता हूँ। छः सौ तैंतीस इसकी पावर चौबीस माइनस दो सौ सतहत्तर इसकी पावर अड़तीस प्लस दो सौ छियासठ इसकी पावर चौवन। ये सी जी एल दो हज़ार अठारह में मेंस में आया है, ठीक है। चलिए इसको कैसे करते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। तीन की पावर कितनी है? चौबीस। चौबीस है तो चार से भाग देंगे तो रिमाइंडर जीरो आएगा। जीरो का मतलब हम यहाँ चार मानेंगे और तीन की पावर चार हमें एक देती है। माइनस सात की पावर अड़तीस का मतलब दो, तो सात की पावर दो हमें नौ देता है, प्लस छः की पावर कुछ भी हो हमें छः ही मिलेगा। तो आप देख पा रहे हैं छः और एक सात, सात माइनस नौ, सात माइनस नौ, हमारा आंसर आया माइनस के दो। तो अभी मैंने कुछ देर पहले आपको बताया था अगर हमारा माइनस में आता है तो हम इसमें दस जोड़ देते हैं, या तो यहाँ दस जोड़ दें या फिर यहाँ पर सत्रह कर लें, एक ही बात है। तो दस जोड़ेंगे तो हमारा इसमें कितना आ जाएगा, प्लस का आठ आ जाएगा और यही हमारा इकाई का अंक होगा। तो जो भी हम पीछे बता चुके हैं वो सब आपको क्लियर होना चाहिए। धीमे धीमे हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, तब जब पीछे का क्लियर होगा तभी हमारी आगे की सवा संख्याएँ कुछ सॉल्व हो पाएंगे। चलिए एक और क्वेश्चन जो उसी साल 18 में ही सेकंड मीटिंग में आया था वो है एक सौ चौंसठ की पावर वन सिक्स नाइन प्लस तीन सौ तैंतीस की पावर तीन सौ सैंतीस माइनस सात सौ सत्ताईस की पावर सात सौ छब्बीस। ये सी जी एल अठारह में आया था, S S C C G L में, मेंस में आया था। तो आप देखिए चार की पावर विषम है तो इसका मतलब क्या होगा, इकाई का अंक कम है, क्या मिलेगा, विषम में स्वयं संख्या मिलती है, प्लस तीन की पावर रिमाइंडर सत्ताईस में जब सैंतीस में जब चार का भाग देंगे तो रिमाइंडर एक आएगा, तो तीन की पावर एक करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा, माइनस सात की पावर कितनी होंगी, दो होंगी, चार छः का चौबीस, चार छः का चौबीस बची दो, दो बची सात की पावर दो अर्थात सात सत्ते उनचास, नौ आई। तो चार और तीन कितना हुआ, सात हुआ, सात माइनस नौ अर्थात माइनस के दो प्लस के दस अर्थात कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। इसका आंसर भी आठ ही आ रहा है। तो आप यहाँ पर जे सी जी एल मेंस में भी इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, आप देख पा रहे हैं पेन से रखते ही क्वेश्चंस हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए एक एग्जांपल और लेते हैं। <clears throat> चार सौ तेईस और इस पर हम फैक्टोरियल लगा दें दो तीन चार गुणा छः सौ चौंतीस और इस पर फैक्टोरियल लगा दें नौ सौ तिहत्तर। अब आप बताइए तीन की पावर यहाँ पर कितनी मानेंगे? तो आप कह रहे होंगे इसमें तो हमारी समझ में ही नहीं आ रहा कितना मानेंगे। तो चलिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि फैक्टोरियल तीन के बाद, फैक्टोरियल तीन के बाद आता है फैक्टोरियल चार, और फैक्टोरियल चार में जब चार से भाग देंगे तो रिमाइंडर जीरो आएगा, क्योंकि इसमें चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक होता है। फैक्टोरियल पाँच में भी ये संख्या होगी, फैक्टोरियल छः में भी होगी, यानी फैक्टोरियल तीन के बाद जो भी संख्याएँ होती हैं उन संख्याओं में चार से भाग चला जाता है और रिमाइंडर क्या बचता है? रिमाइंडर बिल्कुल हमारा जीरो बचता है। तो इसमें भी जब चार से भाग देंगे तो रिमाइंडर जीरो बच रहा होगा, तो जब जीरो बचता है तो वहाँ पर हम चार मानते हैं। समझ पा रहे हैं आप? जब किसी भी संख्या में जो पावर होती है उसमें हम जब चार से भाग देते हैं तो रिमाइंडर अगर जीरो बचता है तो हम वहाँ पर चार मान लेते हैं। तो तीन की पावर चार करेंगे, तीन की पावर जब चार करेंगे तो हमारा क्या बचेगा, एक आएगा। और चार की पावर जब जीरो यानी चार की पावर चार मानेंगे, चार की पावर चार का मतलब होता है सम संख्या, तो सम संख्या का मतलब होगा छः। आप समझ पा रहे हैं? तो छः का एक में गुणा करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा छः। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। बत्तीस की पावर बत्तीस की पावर बत्तीस। अगर यहाँ पर ब्रैकेट लगा होता तो इसका अर्थ बदल जाता, तो वो मैं आपको बता चुका हूँ रिमाइंडर थ्योरम में ब्रैकेट का अर्थ किस प्रकार से बदलता है। चलिए मैं यहाँ पर भी आपको बता देता हूँ। जैसे दो की पावर तीन है और इस पर ब्रैकेट चार है, इसका मतलब होगा दो की पावर बारह। ब्रैकेट के ऊपर जब पावर होती है तो पावर पावर का मल्टीप्लाई हो जाता है। दो की पावर तीन और इसकी पावर चार लगी है तो इसका मतलब नहीं बदलेगा, ठीक है। अगर दो की पावर तीन और इसके ऊपर चार लगी है तो इसका और इसका बहुत बड़ा अंतर है इसमें। तो ब्रैकेट भी सोच समझ के लगाना चाहिए और पावर का ध्यान से हमें कैलकुलेशन करनी चाहिए। तो चलिए अब हमें इसमें देखना है कि इकाई का अंक क्या होगा। तो दो की पावर, अब हमारा क्वेश्चन बना दो की पावर बत्तीस की पावर बत्तीस।
ठीक है, अब इसमें देखना है दो की पावर कितनी बनती है, तो कहाँ से बनाएंगे कि इसमें हम चार से भाग देना पड़ेगा। तो चलिए हम रिमाइंडर थ्योरम का थोड़ा यूज़ करते हैं। बत्तीस की पावर बत्तीस और इसे चार से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर क्या बचना चाहिए। तो चलिए देखिए, चार का जब इसमें भाग देंगे तो जीरो आएगा और जीरो पे कोई भी पावर होगी तो जीरो ही आएगा, तो हमारा रिमाइंडर क्या बचना चाहिए, जीरो। ये रिमाइंडर थ्योरम में आप पढ़ चुके हैं। चार का जब इसमें भाग देते हैं तो जब रिमाइंडर जीरो बचता है तो जीरो की जो भी पावर होगी वो जीरो ही मानी जाएगी। तो यहाँ पर दो की पावर जीरो मानी जाएगी और जब रिमाइंडर जीरो बचता है चार का भाग देने पर तो वहाँ पर हम क्या मान लेते हैं, वहाँ पर हम चार मान लेते हैं। तो यहाँ पर हम मानेंगे दो की पावर चार और दो की पावर चार में जब इकाई का अंक क्या होगा, छः होगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। इसी प्रकार एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। बत्तीस की पावर तैंतीस की पावर चौंतीस, बताइए इसमें इकाई का अंक क्या होगा। तो इसे आप स्वयं करना चाहेंगे या फिर हम करा देते हैं, तो आप पहले स्वयं करने की कोशिश कीजिएगा। तो बत्तीस का मतलब होगा दो, दो की पावर तैंतीस की पावर चौंतीस। अब हमें इसमें जो है चार से भाग देना है, तो चलिए हम यहाँ पर जो है तैंतीस की पावर चौंतीस, तो हमें यहाँ पर क्या करना होगा, तैंतीस की पावर चौंतीस और इसे चार से डिवाइड करना होगा। चार से जब इसमें भाग देंगे तो प्लस वन जाएगा और प्लस वन की जो भी पावर होगी वो प्लस वन ही होगी। तो इसका मतलब चार से जब इस संख्या में भाग दे रहे होंगे तो हमारा प्लस वन रिमाइंडर आएगा, तो इसका मतलब होगा दो की पावर एक, और दो की पावर एक का जब unit digit निकालेंगे तो वो हमारा दो ही आएगा। समझ में आ पा रहे हैं आप? देखिए जब कोई भी सीरीज होती है और सीरीज में जब गुणा का चिन्ह होता है तो हम उसे आसानी से निकाल सकते हैं। एक की पावर एक गुणा दो की पावर दो गुणा तीन की पावर तीन, इसी प्रकार से टेन की पावर टेन तक। अगर गुणा के रूप में है तो हमें पता है एक से लगातार पाँच के बाद जो भी लंबी सीरीज बनती है उसमें जीरो ही आता है। अगर यहाँ पर प्लस आ जाता है, जब प्लस आ जाता है तो हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, कैलकुलेशन ही करनी पड़ेगी। तो आप देख पा रहे हैं नौ की पावर नौ प्लस दस की पावर दस। अब हमें क्या करना होगा, इसकी कैलकुलेशन करेंगे। तो देखिए एक की पावर जो भी होगी एक आएगा, दो की पावर दो चार, तीन की पावर तीन सत्ताईस सात, चार पे सम पावर है छः आएगी, पाँच की पावर कोई भी होगी पाँच आएगी, छः की पावर छः ही आएगी, सात की पावर तीन, सात की पावर तीन हमें तीन मिलता है, आठ की पावर चार दूनी आठ यानी जीरो, जीरो का मतलब चार, आठ की पावर चार छः मिलता है, नौ की पावर विषम है स्वयं नौ ही आएगा, दस की पावर जो भी है जीरो का जीरो ही आएगा। अब इन सब संख्याओं को हमें जोड़ना है, तो आप देखिए एक और चार पाँच, पाँच और सात बारह, बारह को हम केवल दो मानेंगे, दो और छः आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह को तीन मानेंगे, तीन और छः नौ, नौ और तीन बारह, बारह को दो मानेंगे, दो और छः आठ, आठ और नौ सत्रह, सात मानेंगे, तो हमारा इकाई का अंक क्या आ जाएगा, सात आ जाएगा। ठीक है, तो ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अगर हमें प्लस लगा हुआ है तो हमें ज़्यादा लंबा नहीं देगा, केवल कुछ संख्या तक देगा, इसके बाद इसे हटा देगा। तो हमारा यहाँ तक इस प्रकार से अगर क्वेश्चन दिया गया है तो इसका हमारा मान कितना आ रहा है, सात आ रहा है। अगर इसी प्रकार से आगे हमें और दे दिया जाए, ये दस की बजाय बीस तक दे दिया जाए, बीस की पावर बीस, तो आप देखेंगे कि एक की पावर एक का जो मान आ रहा है वही पावर ग्यारह की पावर ग्यारह का आएगा। समझ में आ रहा है? इसी प्रकार बारह की पावर बारह होगी तो उसका मान बदल जाएगा, तो हमें फिर कैलकुलेशन ही करनी पड़ेगी। इस प्रकार से हमें कोई भी क्वेश्चन मिलेगा तो हमें कैलकुलेशन ही करनी पड़ेगी। अगर यहाँ पर पावर सेम होती हैं, चलिए कैसे मैं बता रहा हूँ, एक की पावर दो प्लस दो की पावर दो, तीन की पावर दो प्लस चार की पावर दो, इसी प्रकार दस की पावर दो, यहाँ तक क्वेश्चन है। तो यहाँ तक क्वेश्चन है तो इसे आप सॉल्व करेंगे। एक की पावर एक, दो की पावर दो चार, तीन की पावर दो नौ, चार की पावर दो सोलह, पाँच की पावर दो पच्चीस, छः की पावर कुछ भी छः, सात की पावर दो नौ, आठ की पावर दो है तो आठ की पावर दो चौंसठ और नौ की पावर दो है तो एक और दस की पावर जीरो। अगर इस प्रकार एक से लेकर के दस तक की पावर दो है तो इस प्रकार से कैलकुलेशन कर ली। पावर तीन है, पावर चार है, पावर पाँच है, लेकिन सब पे समान पावर है, तो इस प्रकार से हम कैलकुलेशन कर लेंगे। तो हमें दस तक कैलकुलेशन करना है। अगर हमें इस प्रकार से वो निकालना है कि पचास तक निकालना है तो फिर कैसे करेंगे, तो हमें दस तक ही कैलकुलेशन करनी है और दस तक कैलकुलेशन करेंगे उसके बाद क्या करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। दस तक कैलकुलेशन करेंगे, उसके बाद फिर ग्यारह की पावर दो होगी उस पर एक ही आएगा, बारह की पावर दो होगी उस पर चार ही आएगा, यानी यही सेम सीरीज बीस पे आएगी, यही तीस तक आएगी, यही चालीस तक आएगी और यही पचास तक आएगी। तो अब इसमें जो इकाई का अंक आएगा वो पाँच बार आएगा, उसे पाँच बार जोड़ लेंगे या पाँच का गुणा कर देंगे। तो चार और एक पाँच, पाँच और नौ चौदह, चौदह की चार, चार और छः दस, जीरो हटा देंगे, पाँच और छः ग्यारह और नौ बीस, इसको भी हटा देंगे, चार और एक पाँच, इसका आ गया पाँच।
पाँच इसका पाँच इसका पाँच इसका पाँच इसका और पाँच इसका, यानी पाँच पंजे पच्चीस। तो पच्चीस में इकाई का अंक हमारा क्या होगा? पाँच होगा। तो इस प्रकार की सीरीज अगर हमें पचास तक मिलती है तो उसका योग कितना होगा? पाँच होगा। अगर ये सीरीज हमें सौ तक मिलती है तो दस लाइनें बनेंगी, तो पाँच गुणा दस बराबर पचास आ जाएगा। तो इस प्रकार से कभी-कभी कैलकुलेशन आ जाती है। चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं। फैक्टोरियल वन की पावर निन्यानवे प्लस फैक्टोरियल दो की पावर अठानवे, फैक्टोरियल तीन की पावर सतानवे, dot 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 factorial निन्यानवे की पावर एक। इस प्रकार का क्वेश्चन है और इसमें हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो चलिए आप देखेंगे, फैक्टोरियल वन का मतलब होता है एक, और एक की कोई भी पावर होगी तो उसका मान होगा एक। समझ पा रहे हैं? ये है फैक्टोरियल दो का मतलब दो होगा और दो की पावर दो, अठानवे में चार का भाग देंगे तो रिमाइंडर दो आएगा, तो दो की पावर दो का मतलब होगा चार। फैक्टोरियल तीन का मतलब होता है छः, छः का कोई भी पावर होगी तो छः ही आएगा। फैक्टोरियल चार का मतलब होता है चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस। फैक्टोरियल चार का मतलब होता है चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, एकम चौबीस। तो चौबीस, तो चौबीस की पावर छियानवे, तो चार की पावर सम होगी तो छः आएगा, प्लस फैक्टोरियल पाँच, तो फैक्टोरियल पाँच में तो जीरो आता है, ये मैं बता चुका हूँ। फैक्टोरियल छः के मान में भी अंतिम में जीरो आता है, तो यहाँ से आगे सभी जीरो आएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो आप इसे जोड़ेंगे, छः और छः बारह, बारह और चार सोलह, सोलह और एक सत्रह, सत्रह प्लस जीरो, तो सत्रह प्लस जीरो सत्रह ही आएगा, यानी कि हमारा जो इकाई का अंक आएगा वो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। तो यही हमारा क्वेश्चन का आंसर होगा। तो लगभग मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि आपको यूनिट डिजिट से संबंधित सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करा दिए गए हैं। फिर भी अगर कोई भी क्वेश्चन आपको डाउटफुल लगता है, कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, तो कृपया कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइए। हम आपकी पूरी सहायता करेंगे कि आपका यूनिट डिजिट का कोई भी कॉन्सेप्ट छूट ना पाए। लेकिन इसके लिए आपको सबसे ज़्यादा मेहनत होगी कि आप पेंसिल लेकर के, कॉपी लेकर के आप ज़रूर करेंगे। तो तब तक के लिए इस वीडियो को आप देखिए, इसके बाद number system में और कोई कॉन्सेप्ट देखेंगे, जो अच्छा कॉन्सेप्ट होगा हम आपके लिए लेकर ज़रूर आएंगे। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।